क्वेश्चन नंबर वन में दिया है find the zeros of the following quadratic polynomials and verify the relationship between the zeros and coefficient. आपको जो ये सभी आ, मतलब सिक्स पॉलिनोमियल एक दिए हुए हैं क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल, इसको क्या करना है, पहले आपको जीरो निकालना है, आफ्टर that उसका जो फॉर्मूला होता है कॉफिशिएंट वाला उसको उससे निकालना है और तब क्या करना है आपको इसका वैल्यू फाइंड आउट करना है। क्या कह रहा है क्वेश्चन मैं आपको फिर से समझा देता हूँ। पहले जानिए जीरो क्या होता है, तो जीरो आपको वैल्यू ऑफ एक्स होता है। क्या होता है, वैल्यू ऑफ एक्स, है ना। जितना एक्स का वैल्यू होगा वही उसका क्या होगा, जीरोज होगा, है ना। अब देखो कि जब क्वाड्रेटिक इक्वेशन होती है तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन क्या होता है, तो वेरिएबल का पावर अगर दो है तो वो क्या होता है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। तो आप यहाँ पे जितने भी इक्वेशन आपको दिए गए हैं उसमें सभी में वैल्यू वेरिएबल, वेरिएबल मतलब जैसे भी एक्स दिया है, टी दिया है, यू दिया है, इन सब का पावर आपको हमेशा टू देखेंगे। तो ये सब कौन सा इक्वेशन है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन। तो जिस जितना पावर होता है ना किसी भी इक्वेशन या फिर किसी भी पॉलिनोमियल में जितना पावर होता है ना वेरिएबल का, उतना उसका क्या होता है, शून्यक होता है। मीन्स उस वेरिएबल का उतना वैल्यू होता है। तो यहाँ पे आपको क्वाड्रेटिक इक्वेशन दिया है तो इसमें कितने शून्यक होंगे, दो शून्यक होंगे। जिसे हम लोग जनरल भाषा में जब पढ़े होंगे तो आपको उसको बोला जाता है अल्फा एंड बीटा, है ना। तो मतलब ये कह रहा है कि आपको ना जितने भी पॉलिनोमियल दिया है ना उसका अल्फा और बीटा निकाल लेना है। साथ ही साथ अब इसका जो फॉर्मूला होता है, एक होता है formula alpha plus beta equals to minus b by a, एक होता है अल्फा इंटू बीटा बराबर सी बाय ए। अब इस फॉर्मूला को भी आपको क्या करना है, वेरीफाई करना है। मतलब क्या कि पहले आप अल्फा बीटा तो निकाल लोगे, फिर अल्फा प्लस बीटा करके निकाल लो, ठीक है, इसके वैल्यू आएगा, फिर माइनस बी बाय ए करके निकालो, जब ये दोनों बराबर हो जाएगा तो आपका क्या है क्वेश्चन आंसर सही है। अब देखो यहाँ पे आपको कन्फ्यूजन हो रही होगी, वैसे तो आप ये सब पढ़े होंगे, अगर नहीं पढ़े हैं तो ए बी सी होता क्या है। तो अब देखो जनरल अगर फॉर्म लिखे क्वाड्रेटिक इक्वेशन या पॉलिनोमियल का, वो होता है a x square plus b x plus c. ये जनरल क्या कहते हैं आपको एक्सप्रेशन होता है क्वाड्रेटिक इक्वेशन का। अगर आपको इसमें भी प्रॉब्लम है तो आप जस्ट ये तर, इस तरह से याद रखिए कि ए को ना कॉफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर कहा जाता है, बी को ना कॉफिशिएंट ऑफ एक्स कहा जाता है और सी को कांस्टेंट कहा जाता है, ठीक है। अब देखो अल्फ़ा प्लस बीटा, अल्फ़ा पे और बीटा निकालना है, इसका दो तरीके से आप बना सकते हो। एक तो तरीका होता है फॉर्मूला वाला, अल्फ़ा एंड बीटा बराबर होता है minus b plus minus root under d by two a, है ना। एक बार प्लस लेके बनाना है वो अल्फा हो जाएगा, एक बार माइनस लेके बनाना है वो क्या हो जाएगा, बीटा हो जाएगा। इस फॉर्मूला पे आप इसका क्या कर सकते हो, निकाल सकते हो। और डी बराबर क्या होता है, b square minus four a c. I hope कि आप ये सब पढ़े होंगे, या फिर आप जिस तरह मैं समझाऊँ इसे बना सकते हो, या फिर मैं बता देता हूँ। अब देखो थोड़ा सा कि आप इस इक्वेशन पे ध्यान दो, है ना, ये इक्वेशन पे, इस इक्वेशन में क्या दिया आपको, x square minus two x minus eight है, तो हम यहाँ लिख लेते हैं x square minus two x minus eight है। अब देखो कि एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट कितना है यहाँ पे, सॉरी वो नहीं है कॉफिशिएंट, वो तो नंबर है, मतलब यहाँ पे तो एक्स स्क्वायर सिर्फ है, एक्स स्क्वायर कुछ है, सिर्फ है तो उसके आगे वन लगा है, है ना, तो वो इसका क्या हो गया, कॉफिशिएंट हो जाएगा वन, मतलब ए बराबर कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा।
बी क्या होता था, कॉफिशिएंट ऑफ एक्स, एक्स का कॉफिशिएंट कितना है, माइनस टू है, तो बी बराबर क्या हो जाएगा, माइनस टू। अब क्वेश्चन ये आ रहा होगा दिमाग में कि टू क्यों नहीं है, माइनस टू क्यों है। तो अभी हम आपको जनरल फॉर्मूला जो लिखे हैं वो ध्यान दीजिए। यहाँ पे बी प्लस में है, है ना, प्लस बी एक्स, लेकिन वहाँ पे माइनस में दिया है। तो अगर हम प्लस में कन्वर्ट करें तो माइनस टू एक्स इस तरह से लिखेंगे तो बी बराबर बी की जगह क्या आ गया, माइनस टू, इसीलिए बी बराबर क्या होगा, माइनस टू, और सी बराबर होता था कॉन्स्टेंट, तो सी बराबर क्या हो जाएगा, माइनस एट। अब देखो पहले डी बराबर निकालेंगे तो डी बराबर क्या हो जाएगा, B square minus four A C. तो बी कितना दिया आपको, माइनस टू, तो माइनस टू का स्क्वायर कितना हो जाएगा, फोर माइनस चार, एक ए कितना है वन और सी कितना है माइनस एट। अब देखो जब इसको करोगे तो फोर माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस एट टू जा थर्टी टू, तो थर्टी टू प्लस सिक्स कितना हो जाएगा, थर्टी सिक्स आ जाएगा, है ना। अब हम क्या करेंगे, अब इस बारे फॉर्मूला पे हम रख देंगे, ठीक है, अल्फा, अल्फा एंड बीटा बराबर। तो अल्फा बराबर क्या हो जाएगा, minus B plus root under D by two A. तो अब देखो कि माइनस बी था तो बी कितना है, माइनस टू, तो minus minus two plus root under thirty six by two into one, तो बराबर करेंगे तो क्या आ जाएगा, माइनस माइनस टू टू आ जाएगा, और रूट, रूट थर्टी सिक्स कितना हो जाएगा, six divided by two into A का वैल्यू वन है, तो बराबर हो जाएगा एट बाय टू बराबर फोर। अल्फा बराबर क्या निकालिए हम, फोर। बीटा बराबर क्या होता है, minus B minus root under D by two A. अब देखो मैं, मैं बी क्या है, minus minus two minus root under thirty six divided by two into one. अब देखो इसको क्या हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो टू हो जाएगा, और यहाँ पे माइनस है सिक्स बाय टू, तो क्या हो जाएगा minus four by two equals to minus two. Alpha कितना आ गया फोर और बीटा कितना आ गया माइनस टू। तो अल्फा प्लस बीटा निकालते हैं, तो अल्फा कितना है फोर और बीटा कितना है माइनस टू, तो कितना आ गया टू। अल्फा इंटू बीटा निकालते हैं तो अल्फा कितना है आपको फोर और बीटा कितना है माइनस टू, गुना करेंगे तो माइनस एट। ये निकाल लिया हम इस मेथड से। अब इसका जो फॉर्मूला हम बताए थे माइनस बी बाय, तो अल्फा प्लस बीटा बराबर क्या होता है माइनस बी बाय, तो बी कितना है माइनस टू, तो minus minus two by A कितना है वन। तो अब देखो कितना आ जाएगा minus minus two plus minus minus plus हो जाएगा तो two by one equals to two. देखो इधर इस फॉर्मूला से भी हमको टू आ गया, और इसको कर देखो four minus alpha into beta बराबर क्या होता था सी बाय ए, सी कितना है यहाँ पे आपको माइनस एट, तो माइनस एट बाय वन, तो क्या आ जाएगा माइनस एट। अब देखो इधर भी alpha into beta minus eight आया था, इधर भी अल्फा इंटू बीटा क्या आ जाएगा माइनस एट। तो ये क्या होगा आपका वेरीफाई हो गया। तो ये जो है आपका पहला मेथड है, आप यहाँ से स्क्रीनशॉट लेके समझ सकते हो। फिर से मैं इसको जूम इन कर देता हूँ। ये है पहला मेथड, मतलब आपको जीरोज निकालने का है ना, इसे रूट भी बोला जाता है, है ना। अब जो है दूसरा जो मेथड है वो आपको मैं जो सॉल्यूशन लिया हूँ, दूसरा मेथड एक्चुअल में छोटा होगा तो लेकिन थोड़ा सा ट्रिकी होता है, है ना। तो आप ये मेथड भी यूज कर सकते हैं। अब दूसरा मेथड आपको मैं समझा देता हूँ वो होता क्या है।
इस तरह से निकालिए या उस तरह से, मैथ्स में कोई दिक्कत नहीं है, आप किसी भी मेथड से निकालिए, ठीक है। अब देखिए हम ना आपको इस पर थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा। क्या लगाना पड़ेगा, तो ये जो है ना इसको पहले आपको मल्टीप्लाई करना है। तो यहाँ पे वन है, यहाँ पे एट, माइनस एट है, तो माइनस एट इंटू वन कितना आ जाएगा, माइनस एट, माइनस एट हो जाएगा। और यहाँ पे आपको कितना है, माइनस टू है। अब देखिए कि आपको ना एक ऐसा मतलब कि कैलकुलेशन करना है, आपको क्या क्या है करना है, ऐसा कैलकुलेशन करना है कि गुना करके माइनस एट आए और जोड़ करके ना माइनस टू आए, है ना। गुना करके क्या, पहले हम इसका क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करके लिख लेंगे, और ये जो है इसको हम इस तरह से लिख लेंगे। और हम यहाँ पे एक कैलकुलेशन अप्लाई करेंगे कि गुना करके क्या है, माइनस एट है, और जोड़ करके क्या है, माइनस टू है। अब देखो हम अगर माइनस टू इंटू टू करते कितना आ जाता है, माइनस एट, और माइनस फोर प्लस टू करते कितना आ जा रहा है, माइनस टू। मतलब माइनस फोर और टू को अगर इस तरह से हम कर देते तो हमको वैल्यू क्या आ जा रहा है, इसी तरह से आ जा रहा है। तो हम क्या करेंगे, इसको ना इस तरह से लिख लेंगे। इस तरह से हम पहले कैलकुलेट कर लेंगे कि भाई किस तरह से सही होगा। आफ्टर that हम इसको, ये तो मैं एक स्टेप आगे लिख दिया हूँ, इसके बाद आपको लिखना है x square minus four x plus two x minus eight, है ना। इस तरह से हम लिख लेंगे। क्यों? क्योंकि देखो यहाँ पे आपको माइनस टू दिया है, हम यहाँ पे क्या लिखे, minus four x plus two x, तो minus four x plus two x घट के कितना आएगा, माइनस टू ही तो आएगा। हम जस्ट इसको क्या किए, मॉडिफाई कर दिए। अब देखो इसमें से आपको कॉमन क्या आ रहा है, एक्स कॉमन आ रहा है, तो क्या आ जाएगा, एक्स माइनस फोर, है ना। एक्स इसमें से कॉमन आ जाएगा तो एक्स बचेगा, और यहाँ से एक्स कॉमन आ जाएगा फोर बचेगा, और प्लस इससे टू कॉमन आ जाएगा तो क्या आ जाएगा, एक्स माइनस फोर, यहाँ से टू हट जाएगा, फोर टू जा फोर हो जाएगा। अब इस दोनों में, इसमें और इसमें कॉमन क्या आ रहा है, एक्स माइनस फोर, और इसमें कॉमन क्या आ रहा है, एक्स प्लस टू, है ना। तो अब देखो कि आपको क्या आ गया, x plus four into x plus two, आपको इस तरह से आ गया। अब क्या करो, इसको ना बराबर जीरो कर दो, क्योंकि हमको जीरो निकालना है। क्या निकालना है, जीरो निकालना है, तो इसका भी बराबर जीरो कर दो और इसका भी बराबर जीरो कर दो। तो x minus four equals to zero, तो इम्प्लाइज that x बराबर कितना हो जाएगा आपको, फोर आ जाएगा। X plus two equals to zero, तो एक्स बराबर कितना आ जाएगा, माइनस टू, है ना। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, माइनस टू आपको यहाँ से आ जाएगा अगर आप इस तरह से सॉल्व करोगे तो। देखो अब जो है इतना में ही हम जस्ट पूरा पूरा कर लिए, जितना पहले हम अल्फा और बीटा का वैल्यू कितना निकाले थे, फोर और माइनस टू निकाले थे ना अल्फा और बीटा का वैल्यू, उसी तरह हम यहाँ से एक्स का वैल्यू निकाल लिए फोर और माइनस टू। तो आप दोनों मेथड, ये दोनों मेथड है, जो समझ में आया हो वो आप बना सकते हो। अगर आपको इसमें भी प्रॉब्लम है तो आपको कमेंट करके बोलना, मैं आपको समझाने की कोशिश कर दूंगा, ठीक है। तो समझा दूंगा मैं, अगर आपको कोई प्रॉब्लम होगी फिर से तो कमेंट में आपको बताना है। उसी तरह से हम यहाँ क्या लिख देंगे, direct x minus four into x minus two कर, एक्स प्लस टू कर दिए। जब इसको एक इसका बराबर जीरो, इसके बराबर जीरो करेंगे तो एक्स बराबर क्या आ जाएगा, मैं एक्स बराबर आपको यहाँ पे फोर आ जाएगा और एक्स बराबर कितना आ जाएगा, टू। अब फिर वही क्या कर देना हमको, अल्फा प्लस बीटा निकालना है, सम ऑफ जीरोज कर देंगे। सम ऑफ जीरो मतलब क्या, मैं आपको बताए थे माइनस बी बाय, या फिर बी को हम बताए थे कॉफिशियंट ऑफ एक्स स्क्वायर और ए को क्या बताए थे कॉफिशियंट ऑफ एक्स, सॉरी यहाँ पे आ, मतलब कि मैं उल्टा बता दिया, बी क्या होता था कॉफिशियंट ऑफ एक्स होता था और, और मतलब ए क्या होता था कॉफिशियंट ऑफ एक्स स्क्वायर। उधर जो क्वेश्चन बनाए वो सही बनाए थे, बस मैंने अभी जस्ट गलत बोल दिया अपने।
ठीक है। तो हम पीछे कोई गलती नहीं हुई थी, ठीक है। यहाँ पे हम एक्स स्क्वायर बोल दिए थे, तो बी क्या होता है, कॉफिशिएंट ऑफ एक्स होता है, और ए क्या होता है, कॉफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर होता है, उसे माइनस लगा दिया, तो इसीलिए तो मैं माइनस बी बाई शॉर्ट में लिख दिए। इस तरह से आप निकालोगे तो आपको ये बराबर आ जा रहा है, यहाँ पे ये बराबर आ जा रहा है, मतलब ये क्या है आपको वेरीफाई हो गया। सिमिलरली आपको अगला जो पॉलिनोमियल दिया है आपको दिया four S square minus four S plus one. अब देखो ये तो सिंपल से आपको किसके फॉर्मूला पे है, A A square minus minus B two A B plus B square है। अब देखो इसको थोड़ा सा मॉडिफाई करते हैं, आपको थोड़ा सा मैथ्स है तो दिमाग लगाना पड़ेगा। इसमें देखो इसको हम ये ले सकते हैं टू एस का whole square minus two into two into S sorry two into two into एक सेकेंड, हम यहाँ से इस तरह थोड़ा सा मैं गलत कर दिया यहाँ पे, इसको इस तरह से लिख सकते हैं minus two into two S into one लिख सकते हैं, क्योंकि माइनस टू टू जब फोर माइनस फोर एस है तो माइनस फोर एस और गुना वन का कोई वैल्यू नहीं और प्लस वन का स्क्वायर। देखो अब इसको देखो कि यहाँ पे वन है तो वन को हम वन का स्क्वायर लिख सकते हैं। A square minus two A इसी है ना टू एस और बी ये और बी स्क्वायर, तो A square minus two A B plus B square किसका फॉर्मूला होता है, A minus B whole square का। इसी फॉर्मूला पर हम क्या कर दिए उसको यहाँ पे रख दिए। अब जब यहाँ रख दिए हम उसका वैल्यू तब क्या हो जाएगा टू एस माइनस वन का होल स्क्वायर। तो इसी को हम इस तरह से लिख सकते हैं two S minus one into two S minus one है ना। अब देखो दोनों का बराबर जीरो करेंगे तो सेम वैल्यू सेम वैल्यू क्या आ जाएगा, सेम आ जाएगा, मतलब एस का एक्स एस का वैल्यू क्या आ जाएगा वन बाय टू और फिर से कॉमा देके वन बाय टू ही, दोनों सेम ही आना है, क्योंकि इससे इसका बराबर जीरो करेंगे तो माइनस वन उधर जाएगा वन बाय टू और इसका भी हो जाएगा वन बाय टू, तो एस का वैल्यू दोनों वैल्यू क्या आ जाएगा वन बाय टू, मतलब अल्फा और बीटा का वैल्यू क्या आ जाएगा one by two one by two same ही आना है, ठीक है। अब देखो सिंपल से हम क्या करेंगे one by two plus one by two alpha plus beta निकालेंगे और ऊपर formula alpha minus B by A करके क्या कर देंगे इस तरह से हम निकाल देंगे। तो जब हम सम ऑफ जीरो करते हैं अल्फा प्लस बीटा तो आपको इस तरह से आ कर देंगे। और फॉर्मूला जो होता है कॉफिशिएंट ऑफ एस मतलब by coefficient of S square, इस तरह से हम जो फॉर्मूला पढ़े थे माइनस बी बाय वही लिखा है यहाँ पे, तो उस तरह से हम इस पर वैल्यू पुट करेंगे तो आपको क्या आ जाएगा यहाँ पे minus into minus four by four, क्यों, क्योंकि कॉफिशिएंट ऑफ एस, एस का कॉफिशिएंट देखो कि यहाँ पे कितना है माइनस फोर है तो माइनस फोर इसमें आ जाएगा, ठीक है। अब देखो इसको आप ऐड करोगे तो कितना आ जाएगा वन बाय टू और plus one by two, value कितना आ जाएगा वन। यहाँ देखो हमने क्या कर दिया वन। अब देखो इस फॉर्मूला से अगर हम निकालते हैं तो minus four into minus four कितना आ जाएगा फोर और बाय फोर कितना आ जाएगा वन ही आना है। तो इधर से भी निकालिए इधर से मतलब वेरीफाई कर दिए। सिमिलरली आपको इस तरह से वेरीफाई इसका भी कर दिएंगे अगर आप फिर से उसको देख सकते हो। और ये बस सिमिलरली जिस तरह से ऊपर कहते हैं उस तरह से हमको नीचे भी करना है, है ना। अब देखो सिमिलरली आपका अगला क्वेश्चन दिया है कि six square minus three minus seven x, just हमको क्या कर देना, अब इसमें क्या करें कॉपी कांस्टेंट को बीच में दे दिया, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। हम क्या कर सकते हैं इधर हम इसको ला सकते हैं, हम इसको इस तरह से लिख सकते हैं six square minus three x minus three, है ना, क्योंकि टू प्लस थ्री करो या थ्री प्लस टू करो, कोई ऑर्डर चेंज करने से कोई वैल्यू थोड़ी ना चेंज हो जाता है, क्योंकि ये कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी को फॉलो करता है। दैट is why आपको टू प्लस थ्री करो या थ्री प्लस टू। सिमिलरली यहाँ पे माइनस सेवन लास्ट में था तो माइनस सेवन एक्स को हम क्या कर दिए, बीच में कर दिए। इस तरह से अरेंज कर देंगे। अरेंज करने के बाद आपको इस सिंपली जिस तरह से ऊपर बताया तो उस तरह से इसको तोड़ लेना है। कैसे तोड़ना है देखो, यहाँ पे आपको क्या दिया है सिक्स एक्स स्क्वायर, थोड़ा सा मैं और इसको जूम करता था कि अच्छे से दिखे आपको। यहाँ पे कितना है आपको question six x square, sorry six x square minus seven x minus three. जब हम इसको गुना करेंगे इस दोनों को तो आपको आ जाएगा एटीन, है ना, और इसको है यहाँ पे कितना है माइनस सेवन। अब देखो कि इसको हम इस तरह से मल्टीप्लाई कर रहे हैं ताकि आपको क्या आ जाए सिंपल, मतलब कि सेम आए, है ना, एटीन आए और सेवन मतलब कि दोनों सेम आना चाहिए। इससे इसके लिए हम क्या करते हैं, मल्टीप्लाई करेंगे, सॉरी यहाँ पे आपको माइनस थ्री है ना, तो माइनस थ्री करेंगे तो माइनस एटीन आ जाएगा और यहाँ पे माइनस सेवन, क्योंकि minus three and two six करेंगे तो माइनस एटीन आएगा। अब आपको दिमाग लगाना है कि गुना करके माइनस एटीन आना चाहिए और जोड़ करके आना चाहिए माइनस सेवन। सिंपल है देखो, minus nine into two minus eighteen और माइनस नाइन प्लस टू कितना आ जाएगा माइनस सेवन। अब देखो इस तरह से हम इसको ब्रेक डाउन कर सकते हैं ना, सिंपल सा। फिर उसको हम क्या कर देंगे, हम इस तरह से इसको तोड़ देंगे। किसको, इसको हम इस तरह से लिख देंगे। किसको, इसको इस तरह से कि six x square minus nine x plus two x plus minus three. अब देखो इसमें से कॉमन क्या आ रहा है आपको, थ्री एक्स कॉमन आ जा रहा है तो क्या आ जाएगा एक्स माइनस थ्री, और यहाँ पे भी कितना आ जा रहा है, कुछ कॉमन नहीं आ रहा है तो वन ले लेंगे जस्ट, तो टू एक्स माइनस थ्री, है ना। अब देखो इसमें से इस, इसमें और इसमें कॉमन क्या आ रहा है टू एक्स माइनस थ्री, और इसमें कॉमन क्या आ रहा है थ्री एक्स प्लस वन। जब इस कॉमन को हटाएंगे तो ब्रैकेट में ही बचेगा, तो टू एक्स माइनस थ्री और three x minus one, simple से मैंने डायरेक्ट यहीं पे लिख दिया। अब देखो इससे एक्स का वैल्यू कितना कितना आ जाएगा, इसके बराबर जीरो करेंगे तो एक्स बराबर आ जाएगा थ्री बाय टू, और इसके बराबर जीरो करेंगे तो एक्स बराबर क्या आ जाएगा माइनस वन बाय थ्री। अब सिंपल सा क्या कर देंगे, इसको जोड़ करके वैल्यू निकाल लेंगे, और इसको जोड़ के वैल्यू निकालेगा आपको सेवन बाय सिक्स आएगा, और जब इस फॉर्मूला से वैल्यू निकालेंगे तो आपको भी सेवन बाय सिक्स आएगा, मतलब मेरा क्या है सही है। सिंपल सा फिर हम गुना करके देखेंगे तो माइनस वन बाय थ्री जो कि हमको यहाँ से निकला था और यहाँ से निकला था उसको गुना करेंगे तो आपको आ जाएगा माइनस वन बाय टू, और जब हम इस फॉर्मूला से निकालेंगे तो आपको आ जाएगा माइनस थ्री बाय सिक्स। देखो थ्री टू जा सिक्स तो माइनस वन बाय टू आ गया, मतलब ये भी हमारा क्या है सही है। इस तरह से आपको वेरीफाई करना है। सिंपल से देखो अब इसमें देखो आपको दिया है u square minus eight u, है ना, क्या दिया आपको u square minus plus eight u. अब देखो कि इसमें कांस्टेंट दिया ही नहीं है, कांस्टेंट नहीं दिया तो हम जीरो लिख सकते हैं, क्यों, क्योंकि जीरो ऐड करने से वैल्यू चेंज नहीं होता है, तो हम कांस्टेंट का वैल्यू क्या कर देंगे जीरो अपने मन से लिख देंगे। अब देखो इसमें जो कॉमन आ जाता है तो कॉमन क्या आ जा रहा है four, four common, four u इसमें क्या आ जाएगा कॉमन आ जाएगा, तो फोर you अगर आप कॉमन ले लोगे तो आपको you plus two हो जाएगा। इसमें आपको कैलकुलेशन करना ही नहीं है, direct u minus u in four u into u plus two हो जाएगा, है ना। यू अब, अब दिमाग में ये आ रहा होगा कि सर इसमें तो कांस्टेंट दिया ही नहीं है, अगर हम अल्फा बीटा वाला से निकालेंगे तो वहाँ पे क्या लेंगे, तो वहाँ पे आपको सी बराबर जस्ट जीरो ले लेना है, है ना।
तो आपको बी सी बराबर क्या लेना है, जीरो लेना है और तब बनाना है। लेकिन यहाँ पे आप हम जीरो को हम हटा देते हैं और यहाँ पे हम मल्टीप्लाई का जब फॉर्मूला यूज करेंगे वहाँ पे सी का वैल्यू लगेगा। लेकिन जब यहाँ पे देखें, यहाँ से देखेंगे तो हम फोर you यहाँ से कॉमन ले लेंगे तो four u into u plus t आ जाएगा। अब देखो इसके एक ये मतलब कि फैक्टर हो गया और एक ये फैक्टर हो गया। जब फोर you लिखेंगे तो फोर you बराबर जीरो करेंगे तो यू बराबर क्या आ जाएगा, जीरो। फोर you बराबर फोर you बराबर जीरो तो यू बराबर क्या आ जाएगा, जीरो बाय फोर बराबर जीरो ही तो आएगा। और you plus two बराबर जीरो करेंगे तो यू बराबर क्या आ जाएगा, माइनस टू। तो हमको दो वैल्यू मिल गया। अब देखो हम इसको जोड़ के देखेंगे तो जब आप जीरो जोड़ के देखोगे आपको वैल्यू क्या आ जाएगा, माइनस टू। और जब इस फॉर्मूला से आप निकालोगे तो आपको क्या आ जाएगा, minus eight by four, four two जा एट, यहाँ से माइनस टू आएगा। सिंपल और मल्टीप्लीकेशन करेंगे तो एक का वैल्यू जीरो, एक को गुना करके भी जीरो आएगा। और कॉन्स्टेंट टर्म सी है ना, सी कितना है, जीरो है इसमें, जीरो बाय फोर जीरो। तो इस तरह से आप क्या करते हो इसको वेरीफाई कर सकते हो। सिंपल सा यहाँ पे आपको फिर से दे दिया t square minus fifteen t. अब यहाँ पे बीच वाला टर्म ही टैग गायब कर दिया था, हम यहाँ से क्या लिख देंगे, जीरो टी लिख सकते हैं। क्यों, क्योंकि जीरो से गुना करेंगे टी को तो जीरो ही आ जाएगा और जीरो ऐड करने से कोई फ़र्क पड़ता नहीं, तो हम इसको क्या कर देंगे, कर देंगे। अब हम इसको क्या करेंगे, मतलब आपको जिस तरह से पहले फैक्टर निकाल रहे थे उस तरह से फैक्टर निकालेंगे, लेकिन थोड़ा सा यहाँ पे क्या हो जाएगा, ट्रिकी हो जाएगा। ट्रिकी क्या हो जाएगा कि हमको अब देखो, हमको b बराबर क्या आ जाएगा, जीरो। आप अगर उस फॉर्मूला से निकालते हो डी वाला से तो आराम से b बराबर जीरो, सॉरी जीरो ले लेना है और सी बराबर माइनस फिफ्टीन और ए बराबर वन, उस फॉर्मूला पे बैठा दो, आराम से बन जाएगा। लेकिन अगर आप इस मेथड से बनाना चाहते हो तो इसके लिए हमको क्या करना, पहले इसको मल्टीप्लाई करना होता है, तो फिफ्टीन है ना, इस तरह से हो जाएगा। और यहाँ पे कितना है, जीरो है, यहाँ पे क्या है, जीरो, और फिफ्टीन मल्टीप्लाई करके आना है फिफ्टीन, तो मल्टीप्लाई करके हमको फिफ्टीन आना है और जोड़ेंगे तो हमको क्या आना चाहिए, जीरो। अब देखो किसी भी चीज़ को जोड़ के जीरो लाना है तो मतलब प्लस और माइनस सिर्फ साइन चेंज होना चाहिए और नंबर क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए, तभी कोई भी वैल्यू क्या आएगा, जीरो आएगा। तो यहाँ पर हम एक दिमाग लगाएंगे, हम क्या कर देंगे, रूट फिफ्टीन इंटू फिफ्टीन करेंगे, तो root fifteen into root fifteen कितना आ जाएगा, फिफ्टीन आ जाएगा। और root fifteen minus root fifteen कितना आ जाएगा, जीरो, है ना। कोई दिक्कत नहीं, तो आप इस दोनों को माइनस माइनस ले लो, क्या ले लो, माइनस माइनस, प्लस में नहीं होगा, माइनस माइनस कर लेते हैं। तो अब देखो हम यहाँ पे माइनस रूट फिफ्टीन और माइनस रूट फिफ्टीन मल्टीप्लाई करते हैं तो आपको क्या आ जाएगा, माइनस माइनस प्लस और फिफ्टीन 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 ही आ जाएगा। और minus root fifteen minus root fifteen जोड़ेंगे तो क्या आ जाएगा, प्लस करके जीरो जोड़ेंगे तो क्या आ जाएगा आपको, जीरो आ जाएगा, है ना। तो सिंपल सा सिंपली हम जोड़ने के बाद क्या कर रहे हैं, मतलब जीरो आ जा रहा है और गुना करने के बाद क्या आ जा रहा है, माइनस रूट फिफ्टीन आ रहा है। सॉरी यहाँ पे एक मैं बता दी, यहाँ पे माइनस रूट फिफ्टीन है ना, तो एक बार माइनस रूट फिफ्टीन और एक बार प्लस रूट फिफ्टीन, पंद्रह आ गया है ना, सॉरी माइनस पंद्रह आ गया और एक बार माइनस रूट फिफ्टीन और प्लस रूट फिफ्टीन जोड़ेंगे तो क्या आ जाएगा, जीरो, ठीक है। यहाँ पे प्लस रूट फिफ्टीन, यहाँ पे माइनस रूट फिफ्टीन, सिंपल सा। अब हम इसको क्या कर लेंगे, इस तरह से लिख लेंगे, ईजी हो गया, जिस तरह से ऊपर किए हुए थे उस तरह से हमको क्या कर लें, कर लेना है। और सिंपल से हम निकालेंगे तो आप यहाँ से देखो हम इसको इस तरह से लिख सकते हैं, T square minus root fifteen T plus root fifteen T minus fifteen. अब देखो इसमें से कॉमन क्या आ जाएगा, टी कॉमन आ जाएगा तो टी माइनस रूट फिफ्टीन आएगा। यहाँ से कॉमन क्या आ जाएगा, रूट फिफ्टीन, क्या आ जाएगा, टी माइनस रूट फिफ्टीन, है ना। अब देखो सिंपल सा इसमें से कॉमन क्या आ रहा है, T minus root fifteen common आ जा रहा है, इधर क्या आ जाएगा, टी प्लस रूट फिफ्टीन। मैंने जस्ट डायरेक्ट यहीं लिख दिया। अब यहाँ से एक बार बराबर करेंगे तो आपको एक वैल्यू आएगा फिफ्टीन, एक वैल्यू आएगा माइनस रूट फिफ्टीन। जब इसको आप फिर से हमको अल्फा बीटा आ गया और इस फॉर्मूला पे आपको बैठा देना है, आपको देखो सबका वैल्यू क्या आ जाएगा, चेंज ही सेम ही आ रहा है। जिस तरह से आप माइनस रूट फिफ्टीन और फिफ्टीन रूट रूट फिफ्टीन को ऐड करोगे तो आपको जीरो आएगा और कॉफिशियंट ऑफ टी कितना है, जीरो है, तो माइनस जीरो का मतलब भी जीरो ही होता है। क्यों? क्योंकि जीरो ना ही अब पॉजिटिव इंटीजर है ना ही नेगेटिव इंटीजर, इसीलिए आप माइनस प्लस कुछ भी लगा दो इसमें और डिवाइडेड में वन करेंगे तो क्या आ जाएगा, जीरो। और माइनस रूट फिफ्टीन और रूट फिफ्टीन को गुना करेंगे तो आपको फिफ्टीन आएगा और माइनस फिफ्टीन में वन कितना आ जाएगा, सेम आ रहा है। सिंपली अब जो अगला क्वेश्चन है आपको सिम जिस तरह से पिछला क्वेश्चन था, यहाँ पे कितना आ जाएगा, थ्री फोर जा three minus four minus twelve आ जाएगा और यहाँ पे माइनस एक्स है, माइनस वन है। अब देखो फोर थ्री जा ट्वेल्व, अब देखो minus four into three, minus four three into three क्या माइनस ट्वेल्व और माइनस फोर प्लस थ्री बराबर कितना आ जाएगा, माइनस वन। सेम उस तरह से हम क्या कर देंगे, ये फॉर्मूला बैठा के अगर आप फिर से जिस तरह से ऊपर किए कैलकुलेट कर करोगे तो आपको आ जाएगा थ्री एक्स माइनस फोर, कर ही देता हूँ, three x square minus four x plus three x minus four कर देंगे, है ना। अब देखो इसमें से कॉमन क्या आ रहा है, क्योंकि चार मतलब ये कैलकुलेट कर लेंगे हम, थ्री एक्स इसमें क्या आ रहा है, एक्स कॉमन आ जाए तो क्या आ जाएगा, थ्री एक्स माइनस फोर, और यहाँ पे कुछ कॉमन नहीं आएगा तो वन कॉमन ले लेंगे और थ्री एक्स माइनस फोर आ जाएगा। अब इस दोनों टर्म में कॉमन क्या आ जाएगा, थ्री एक्स माइनस फोर, और यहाँ पे फिर बच क्या जाएगा ब्रैकेट में एक्स प्लस वन। तो यहाँ से एक्स का वैल्यू कितना आ जाएगा, यहाँ इसके बराबर जीरो कर देंगे तो एक्स बराबर आ जाएगा फोर बाई थ्री, और एक्स बराबर यहाँ से निकालेंगे तो क्या आ जाएगा, एक्स बराबर माइनस वन। फिर हम उसको इस तरह से चेक कर लेंगे फॉर्मूला पे। अभी फिर भी दिमाग में अभी भी एक प्रॉब्लम आ रहा था होगा, इसको हम बराबर जीरो क्यों करते हैं, बराबर जीरो इसलिए करते हैं क्योंकि हमको जीरो निकालना होता है। क्या निकालना है, क्वेश्चन में क्या बोला था, जीरो निकालने के लिए, that is why हम इन दोनों को अलग अलग जीरो कर देते हैं, ठीक है। जिस तरह से हम इस फॉर्मूला पे क्या कर देंगे उसको हम निकाल लेंगे। अब क्वेश्चन मतलब क्वेश्चन वन में जिस तरह से हमको फैक्टर मतलब कि जीरो निकाल के चेक करना था उस तरह से कर देंगे।
क्वेश्चन नंबर टू में है find a quadratic polynomial each with the given numbers as the sum and product of its zero respectively. मतलब कि आपको क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल कह रहा है निकालने के लिए, जबकि आपको sum and product of zero मतलब कि alpha plus beta and alpha into beta क्या हुआ है, दिया हुआ है। अल्फ़ा प्लस बीटा स्टार्टिंग वाला जो नंबर है वो है और लास्ट वाला जो अल्फ़ा इंटू बीटा है, सभी क्वेश्चन में आपको दिया गया है। इससे आपको क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल बनानी है। अब देखो इसको बनाने का कितने मेथड्स हैं, दो मेथड्स हैं। पहला मेथड है फॉर्मूला की तरफ से। फॉर्मूला क्या होता है, इसका फॉर्मूला होता है x square minus Alpha plus beta into x plus alpha into beta equals to zero, ये फॉर्मूला होता है। ये सबसे इजी मेथड है मेरे ख्याल से बनाने का। और दूसरा मेथड आपको जो मैं नीचे बनाया हूँ वो बताता हूँ। पहले इसके मेथड पे आपको बनाने के लिए बता देता हूँ। देखो आपको अल्फ़ा प्लस बीटा दिया हुआ है, क्या है वन बाय फोर, तो जस्ट पुट कर देना है x square minus one by four x, क्योंकि alpha plus beta one by four दिया और अल्फ़ा इंटू बीटा कितना दिया माइनस वन, तो प्लस और माइनस वन कितना हो जाएगा माइनस वन। अब देखो ये जो है आपको अगर इन ये नीचे क्या है फोर है, इसके डिवाइड वन, इसके डिवाइड वन कर देंगे, एलसीएम फोर आएगा तो फोर से इसको मल्टीप्लाई हो जाएगा, क्योंकि वन फोर जो फोर, फोर टाइम्स लेगा तो कितना हो जाएगा four x square minus one into x कितना हो जाएगा माइनस एक्स ही बचेगा और minus four equals to zero, क्योंकि इक्वल इक्वल में इक्वल में क्या है जीरो लगा हुआ है। अब देखो तो डिवाइड में फोर इधर क्या हो जाएगा मल्टीप्लाई में जी फोर आ जाएगा तो जीरो इंटू फोर कितना होगा जीरो, और इधर क्या बच जाएगा four x square minus x minus four equals to zero. इसको हटा के ये जस्ट आपको ये क्या बन गया आपका पॉलिनोमियल बन गया और आपको यहाँ पे आंसर में देख सकते हो। तो इस तरह से इस फॉर्मूला पे आप बना सकते हो, ठीक है। अब देखो दूसरा मेथड क्या दे रखा है आपको क्वेश्चन में, क्या दिया है alpha plus beta. Alpha plus beta का फॉर्मूला क्या होता है माइनस बी बाय, तो बी कितना दिया है माइनस फोर, सॉरी बी बराबर वन है तो माइनस वन होगा। क्यों? क्योंकि आपको दिया है बी, बी बराबर one, sorry minus b equals to one, तो बी बराबर कितना आ जाएगा तो ये माइनस इधर आ जाएगा तो क्या आ जाएगा माइनस वन, तो बी बराबर क्या दिया दिया आपको माइनस वन, और इसको रिलेट करोगे तो ए बराबर कितना आ जाएगा फोर। अब देखो किस अल्फ़ा इंटू बीटा बराबर होता है सी बाय ए और आपको दिया है माइनस वन। अब देखो इसको इसमें थोड़ा सा आपको मॉडिफाई करना पड़ेगा, माइनस फोर बाय फोर लिखना पड़ेगा। क्यों? तो इसको समझो है क्या, आपको क्या दिया है सी बाय ए दिया हुआ है, है ना, माइनस वन। अब देखो कि ए क्या है आपको पहले से फोर है, ऊपर वाले से क्या पता चल रहा है ए बराबर फोर है, तो ए नीचे फोर होगा और आपको टोटल माइनस वन दिया है तो ऊपर वाला क्या होना चाहिए माइनस फोर। समझ में आ रही है क्यों? <clears throat> जिस तरह से आपका सी माइनस फोर दिया हुआ है, सी बराबर माइनस फोर निकलेगा अगर इस तरह से बनाओगे। क्यों? क्योंकि आपको तो एक्चुअल में माइनस वन दिया हुआ है, लेकिन ए बराबर क्या दिया है फोर, कहाँ से निकाले हम ऊपर वाले अल्फा प्लस बीटा से, तो ए बराबर फोर होगा तो ऊपर भी माइनस फोर होगा तब ना कट के माइनस वन आएगा, मतलब कि सी बराबर कितना आ जाएगा माइनस वन, और ए बी सी का आप फॉर्मूला पे क्या कर दो बैठा दो और आपका इक्वेशन आ जाएगा। कैसे बैठाएंगे तो जनरल फॉर्मूला क्या होता है क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल का, A x square plus b x plus c, एक जगह लिख दो कितना ए बराबर कितना है फोर, तो फोर एक्स स्क्वायर, बी की जगह माइनस वन तो माइनस एक्स, और सी की जगह माइनस फोर तो माइनस फोर। तो आप इस तरह से मतलब इस तरह से आपको इजी लगे या इस तरह से दोनों मेथड से आप कोई भी इक्वेशन को बना सकते हो यदि आपको अल्फा प्लस बीटा और अल्फा इंटू बीटा दिया गया है। तो ये फॉर्मूला भी है, इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। दूसरे क्वेश्चन पे देखो अल्फ़ा प्लस बीटा दिया है वन बाई रूट टू और अल्फ़ा इंटू बीटा दिया है वन बाई रूट थ्री। अब देखो कि सिंपल सा हम उसी फॉर्मूला पर लगाएंगे, x square minus alpha plus beta into x plus alpha into beta. अब देखो कि just x square minus alpha plus beta कितना दिया है रूट टू एक्स मल्टीप्लाई किया plus alpha into beta कितना हो जाएगा one by three equals to zero equals to zero formula में होता है। थ्री से थ्री डिवाइड में सबके वन में है तो एलसीएम कितना आ जाएगा थ्री, थ्री से मल्टीप्लाई करोगे three x square minus three root two plus one equals to zero. अब देखो कि ये डिवाइडेड में कितना है थ्री, थ्री इधर क्या हो जाएगा मल्टीप्लाई में आ जाएगा तो क्या बच जाएगा आपको three x square minus three root two x plus one. अब देखो कि यहाँ से अगर आप निकालोगे तो आपको इस तरह से ही क्वेश्चन इस तरह इस मेथड से निकालोगे तो इसी तरह से बनेगा और आप इस फॉर्मूला से निकालते हो तो इसी तरह से बनेगा, ठीक है। अब देखो इसमें कैसे किए तो अल्फा प्लस बीटा बराबर दिया है रूट टू, तो रूट टू दे दिए हैं। अब देखो कि इसमें थ्री ऊपर से मल्टीप्लाई किए नीचे से मल्टीप्लाई किए क्यों। अब देखो थोड़ा सा हम अल्फा इंटू बीटा पे ध्यान देते हैं। अल्फा इंटू बीटा कितना दिया आपको वन बाय थ्री और वन अल्फा इंटू बीटा बराबर होता है सी बाय। जब इसको रिलोट रिलेट करोगे तो सी बराबर कितना आ जाएगा वन और ए बराबर कितना आ जाएगा थ्री। अब देखो कि यहाँ पे ए का वैल्यू नहीं पुट किया है, है ना। अगर हम इसको मतलब कि इस, इस फॉर्म में लिखेंगे तो थ्री से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करेंगे, क्यों? क्योंकि थ्री थ्री कट जाएगा रूट टू बचेगा, तो थ्री ऊपर भी नीचे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा नीचे भी। तब आपको यहाँ क्या करना है, आपको रिलेट करना है। तो बी बराबर क्या आ जाएगा थ्री रूट टू, तो हम उसी formula A x square plus B x plus C पे हम इसका क्या कर देंगे वैल्यू पुट कर देंगे, तो आपको ये आंसर आएगा। सिमिलरली आपको अल्फा प्लस बीटा कितना दिया है जीरो और अल्फा इंटू बीटा दिया है रूट फाइव, तो अल्फा प्लस बीटा बराबर जीरो दिया है तो जीरो बाय वन होगा। क्यों? क्योंकि अल्फा इंटू बीटा पे ध्यान दो, अल्फा इंटू बीटा दिया है रूट फाइव, रूट फाइव कुछ नहीं है तो डिवाइड में वन होगा, तो रूट फाइव बाय वन। यहाँ से रिलेट करोगे तो सी बराबर आ जाता है आपको रूट फाइव, ए बराबर आ जाता है वन, तो यहाँ पे भी ए का वैल्यू पुट करेंगे तो जीरो बाय वन जीरो ही होता है, तो वैल्यू कोई चेंज नहीं होगा, और माइनस बी दिया है तो वैल्यू कितना आ जाएगा बी का जीरो, है ना। अब इसको फॉर्मूला पे A x square plus B x plus C पे वैल्यू पे पुट करोगे तो आपको आ जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस फाइव। हम अपने मेथड पे चलते हैं। अपना मेथड क्या था, x square minus alpha plus beta into x plus alpha into beta बराबर निकालोगे तो x square minus alpha plus beta कितना दिया था आपको zero, alpha plus beta zero, तो zero into x plus alpha into beta कितना दिया है रूट फाइव आपको दिया गया बराबर जीरो। तो अब मतलब डिवाइडेड में कुछ नहीं है तो जस्ट इसको इस तरह से लिखेंगे, ये जीरो गुना जीरो जीरो ही बचेगा, तो x square plus root five बस, और ये जीरो हटा दो तो ये आपको क्या हो जाएगा पॉलिनोमियल इक्वेशन, है ना। तो आप किसी मेथड से बनाना चाहो बना सकते हो। सिमिलरली आपको अल्फा प्लस बीटा दिया है, अल्फा इंटू बीटा दिया, दोनों वन वन दिया है तो डिवाइडेड में वन कर दो, डिवाइडेड में वन कर दो, तो ए बराबर वन, सी बराबर वन और बी बराबर माइनस वन हो जाएगा। अभी भी कुछ स्टूडेंट्स को ये प्रॉब्लम हुई हो, हो रही होगी कि यहाँ पे वन है तो माइनस बी बराबर वन है तो बी बराबर माइनस वन कैसे हो जाएगा। देखो भाई यहाँ पे माइनस अगर रिलेट करोगे तो आपको माइनस बी बराबर वन है, और जब आप बी बराबर निकालोगे तो ये माइनस को क्या करना पड़ेगा, इधर लाना पड़ेगा, तो बी बराबर माइनस वन होगा। कैसे, देखो आपको तो यहाँ पे दिया है माइनस बी, तो हम इसको इस तरह से लिख सकते हैं माइनस बी गुना sorry minus b into minus one equals to one into minus one, क्योंकि हम दोनों तरफ माइनस वन से गुना कर रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं हो गया। तो minus b into minus one कितना हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस बी बच जाएगा और माइनस वन माइनस वन। अब देखो हमको बी बराबर माइनस वन आ गया। तो आप इस तरह से भी प्रूफ कर सकते हो कि हम लोग इस तरह से क्यों करते हैं। तो बी बराबर डायरेक्ट माइनस वन आएगा और उस फॉर्मूला पे बैठा दो, है ना। और ऊपर जो मेथड बनाया alpha plus beta minus alpha x square minus alpha plus beta into x plus alpha into beta, उस फॉर्मूला पे भी आप बना सकते हो। सिमिलरली आपको यहाँ पे दिया गया alpha plus beta alpha into beta, alpha plus beta बराबर ये कर देंगे, माइनस वन बाई फोर दिया हुआ है और अल्फा इंटू बीटा बराबर वन बाई फोर, तो ए बराबर रिलेट करोगे तो ए बराबर कितना हो जाएगा फोर, बी बराबर कितना हो जाएगा वन और सी बराबर कितना हो जाएगा आपका वन। और इस फॉर्मूला बैठा दो और उस फॉर्मूला पे भी आप बैठाओगे तो सेम ही आंसर आएगा। मैं नहीं बता रहा हूँ क्योंकि वीडियो थोड़ा सा लेंदी हो जाएगा, है ना। अब जो है इसी तरह से आपको अल्फा इंटू बीटा दिया है, अल्फा प्लस बीटा दिया है फोर, अल्फा इंटू बीटा दिया है वन, अल्फा प्लस बीटा बराबर क्या दिया फोर, फोर बाय वन लिखेंगे, क्यों, क्योंकि इसको देखोगे अल्फा इंटू बीटा वन है तो वन बाय वन लिखना पड़ेगा क्योंकि सी बाय ए होता है, तो सी बराबर वन, ए बराबर वन, ए बराबर वन तो बी बराबर माइनस फोर हो जाएगा, तो ए बराबर वन, बी बराबर माइनस फोर, सी, और वही A x square plus b x plus c के फॉर्मूला पर हमको क्या करना है, ए बी सी का वैल्यू पुट कर देना। अगर इसको आप x square minus alpha plus beta into x plus alpha into beta पे बनाते हो तो आपको सेम बनाना, सेम सेम आ जाएगा कि x square minus alpha plus beta कितना दिया है आपको फोर दिया है, तो फोर इंटू एक्स तो फोर एक्स हो जाएगा और अल्फा इंटू बीटा कितना दिया है वन। तो देखो अभी डायरेक्ट यहाँ से आप बना लिए, आपको सब सेम आंसर आ गया। तो आप इस मेथड से बनाओ, इस मेथड से या फिर इस मेथड से, आपको जो ईजी लगे, मेरे ख्याल से तो ये बहुत ही बेटर होता है, तो आपको जो इच्छा लगे आप बना सकते हो, दोनों मेथड्स में कोई दिक्कत ही नहीं है। इसी के साथ आपका क्या होता है, एक्सरसाइज ये खत्म हो जाता है और एक्सरसाइज टू आपका खत्म हो गया। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आई होप कि आपको पूरा पूरा समझ में आ गया होगा। Thank you so much for watching this video.